देखिए यहां पर जब इंदियर नंबर सिस्टम को आप देखेंगे तो यहां पर पहली तीन संख्या है जो है यहां पर देखिए इकाई दाई सैकड़ा उसके बाद में क्या देखेंगे कि आप हजार फिर दस हजार फिर क्या देखेंगे लाग दस लाग फिर करोड दस यानि कि पहले तीन संख्याएं बनेगी इस बार दो दो का स्लाट बनता चला जाएगा तो यह होता है अब यहाँ पर इनके लिखने का तरीका क्या है अगर माल लेजिए कि एक संख्या है यहाँ पर सेवेन सेवेन 5 6 4 3 2 1 और इसको इंडियन नंबर सिस्टम से लिखा जाए त इनमें खामा कैसे लगता है तो यहाँ पर देखिए पहले तीन संख्याएं होती है कि काई दाई साइकाल जो की अलग है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कामा लग जाएगा फिर उसकी बाद में दो-दो संख्या बाद कामा लग जाए जितनी संख्याएं बढ़ी हों कि यह से अगर इंको इंडियन नंबर सिस्टम के लगाना है तो पहले तीन संख्या बाद फिर दूदो संख्या बाद यहां पर कामा लगता हुआ चला जाए तो यह इंडियन नंबर सिस्टम हो यह अब यहां पर जो इंटरनेशनल नंबर सिस्टम है इसमें क्या होता है कि तीन यहां पर देखिए होता है 110 जोकि अलग अलग है तीन चीज़ें उसके बाद में आप क्या देखेंगे थाउजन, ten thousand, ten thousand, hundred thousand यह ineffective फिर यहां पर million, ten million, और फिर hundred million तो इस प्रकार से इन्वे क्या होता है इनुको लिखने का सिस्टम क्या होता है अगर इनको हम इन्दियान नमज्ट के अनुसार लिखें तो यहाँ पर कामा क्या होता है? पहले तीन संख्या बाद कामा लगी की फिर इनमे तीन ही तीन संख्या बाद कामा लगती भी चली जाएगी जिससे एकर हम इसको समझें की यह नहीं लहे और इसको इंटर्नेशनल नंबर सिस्टम से कामा लगाना है तो यहां पर देखिए यहां पर तीन तीन संख्या बार कामा आपका लगता चला दाएगा तो यह हुआ आपका जो अंतर है अब देखिए इनको पढ़ते कैसे हैं थोड़ा से यह समझ लेते हैं कि संख्याओं को प पढ़ेंगे यहां पर देकी 100,000 फिर 10,000 फिर 100,000 फिर मिलियन यहनी कि 7,554,321 तो इस प्रकाष से इन संख्याओं को हम पढ़ेंगे